लोग अच्छों, let's see the question इस question में हमें क्या थे? एक fx function दिया है, देखे क्या दिया है? fx चुह है आपका x cube upon 3 प्लस क्या दिया है? x square upon 2 प्लस क्या दिया है? x plus का 2 ठीक है? और देखे gx क्या दिया है? gx आपका given है x की पौर 4 upon 4 minus क्या दिया है? 2x का cube प्लस क्या दिया है? 11x square upon 2 minus का क्या दिया है? 6x दिया है, ठीक है? चले यहाँ से क्या करते है? f dash x निखाते है देखे, f dash x किसके equal हो जाएगा? f dash x जो है यह आपका हो जाएगा x का square plus x plus 1 के क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा, ठीक है? तो चले इसका हम क्या करते हैं? sign चिकल देखे, एक एक है आपका one जो की कैसा है? positive discriminant कैसा है? minus कत्री जो कैसा है negative तो this implies always कैसा होगा? positive होगा this implies यहाँ से हमें यह लिख सकते हैं कि f x क्या हो जाएगा? always increasing हो जाएगा ठीक है? f x कैसा हो जाएगा? always increasing हो जाएगा ठीक है? अब देखे, हमें करना क्या है? जो f dash x है f of g x है हमें क्या करना? उसका local minimum find करना है ठीक है? तो देखे, चले f of g x का क्या करते हैं? नहीं हम डेरिवेटिव निकालते हैं ठीक है? f of g x का डेरिवेटिव होगा, किसके एक्वाल हो जाएगा? देखे, f dash g x किसके एक्वाल हो जाएगा? f dash g x into kya हो जाएगा? एक्वाल हो जाएगा? ठीक है? अब देखे, यह f dash x always कैसा है? positive है तो f dash g x क्या होगा? always positive हो जाएगा, ठीक है? तो बस only हम किसका local minima निकाल लेंगे, जो g x है केवल उसी बस का local minima क्या कर लेंगे? find कर लेंगे, जो g x का local minima होगा, वही किसका local minima हो जाएगा आपका, जो f of g x होगा, उसका वही local minima हो जाएगा, ठीक है? तो देखे, यहाँ local minima of g x होगा, ठीक है? only g x बस का local minima क्या करीए? यहाँ पर आप चिक कर लेंगे, ठीक हो जाएगा, ठीक है? तो क्या करते हैं? इसके लिए हम g dash x निकालते है, g dash x देखे किसके equal हो जाएगा, g dash x इसको हम करेंगे तो x cube minus differentiate करेंगे, 6 x square plus 11 x minus 6 के क्या हो जाएगा, equal हो जाए minus 6 के equal हो जाए, ठीक है? तो यह क्या होता है? जो आपका, यूबी का expression है, x minus 1, x minus 2, x minus 3 का standard factorization होता है, ठीक है? तो यह x minus 1, x minus 2, x minus 3 आ रहा है, g dash x आ रहा है, g dash x आ रहा है, ठीक है? अब देखे, पूट कर देंगे, g dash x को 0 के equal, 0 के equal पूट करेंगे, तो यहाँ से x का value क्या आ जाएगा, 1, 2, 3 आ जाएगा, ठीक है? अब gx का only क्या करते हैं? हम sign जिक्कल लेते हैं, ठीक है? देखे, यहाँ से gx का sign हम जिक्कल लेते हैं, y dash x का sign जिक्कल लेते हैं, यहाँ पर 1 आ जाएगा, यहाँ पर 2 आ जाएगा, यहाँ पर क्या जाएगा, 3 आ जाएगा, ठीक हो रहे हैं यहाँ पर ए जाने पर माइनस से प्लॉस सीन्च जो रहा है तो थिए लट पर माइनस से प्लस साइंच जो रहा है तो थिरी पर जाएगा at 3 पर आपका क्या हो जाएगा minima हो जाएगा ठीक है तो देखिए 1 क्या है आपका minima है 1 पर कैसा value मिलेगा min value मिलेगा और 2 पर कैसा value मिलेगा max value मिलेगा ठीक है और 3 पर कैसा value मिलेगा minimum value मिलेगा clearly यहाँ से क्या हो जाएगा इस इंपलाई यहां से क्या हो जाएगा x is equal to 1 and x is equal to 3 आरता क्या हो जाएगा points of local minimum हो जाएगा points of local minimum of gx हो जाएगा local minimum of gx हो जाएगा ठीक है this implies यहां से मूल सकते हैं x x belongs to 1 से 3 यही क्या हो जाएगा दो points हो जाएगे जिसके corresponding जो है for GX का कैसा value आएगा, minimum value आएगा, ठीक है, clearly यहाँ से क्या हो जाएगा, आपको option, what is the right option, I hope you understood it well, thank you.